नमस्कार दोस्तों, REMEDY UPDATES चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और साथ में लगे हुए नोटिफिकेशन को भी दबाइए ताकि सीधे वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आज हम बात करेंगे राइस ब्रैन ऑयल की। राइस ब्राउन ऑयल का सेवन करने से कैंसर, मोटापा और लीवर के रोग आपको छू तक नहीं पाएंगे। हम जानते हैं राइस ब्रैन तेल को चावल की भूसी से तैयार किया जाता है। चावल के छिलकों से निकाला गया होने के कारण इस तेल में फैट बिल्कुल भी नहीं होता और इसमें पाए जाने वाला ओरिज़ॉनल एक बेहद लाभदायक तत्व होता है जो कोलेस्ट्रॉल को कम करने में हमारी मदद करता है। उच्च रक्तचाप को कम, कम करने में भी कारगर है। तो अब ज़रूरी है कि हमें मालूम हो कि चावल के छिलकों से निकाले गए इस तेल को हमारी सेहत पर किस प्रकार और कैसा प्रभाव पड़ता है। तो आइए जानते हैं दोस्तों, राइस ब्राउन ऑयल किस प्रकार हमारी सेहत के लिए फ़ायदेमंद है। राइस ब्रैन ऑयल में टोकोफेरोल्स एंड टोकोट्रिनॉल्स नामक पदार्थ होते हैं जो फ्री रेडिकल्स से होने वाले कैंसर को रोकते हैं। इसलिए कैंसर की संभावना नजर आए तो यह तेल जरूर अपनाएं। राइस ब्रैन ऑयल में ट्रांस फैटी एसिड और कोलेस्ट्रॉल बिल्कुल भी नहीं होता, जो मोटापा बढ़ने का सबसे अहम कारण होता है। इस तेल के इस्तेमाल से आप बेहिचक अपना मनपसंद खाना खा सकते हैं। यह बेहद खुशी की बात होगी कि जो खाना आपकी सेहत बनाता है उसी खाने से आप सुंदर भी बन सकते हैं। यह तेल सेहत के साथ रूप रंग भी निखारता है, झुर्रियाँ कम करता है और त्वचा को स्वस्थ बनाए रखता है, जिससे आप अपनी उम्र से भी अधिक जवां दिखते हैं। राइस ब्रैन ऑयल का बना हुआ खाना खाने से ना ही आपके बालों का गिरना रुकता है गिरना रुकता है, बल्कि आपके बालों की ग्रोथ को भी बढ़ाता है। इस तेल में फेरुलिक एसिड और एस्टर्स होते हैं जो कि बालों के ग्रोथ के लिए ज़रूरी होते हैं। इसके अलावा इसमें विटामिन ई, ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स भी पाए जाते हैं जो कि बालों को सफ़ेद होने से बचाते हैं और उन्हें स्वस्थ बनाए रखते हैं। राइस ब्रैन ऑयल में लीवर को मजबूत करने वाले विटामिन और प्रोटीन का मिश्रण होता है, जिससे लीवर की कार्य क्षमता को बढ़ने में मदद मिलती है। यह एक्जिमा रोग को भी ठीक करने में सहायक है। इसी के साथ यह अन्य बीमारी से भी शरीर को बचाए रखता है। राइस ब्रैन ऑयल में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो शरीर के इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। इस तेल से बना हुआ खाना खाने से शरीर के इम्यूनिटी सिस्टम को बेहद लाभ पहुंचता है, कई प्रकार की बीमारी से लड़ने में मदद करता है। तो दोस्तों, आपने जाने राइस ब्रैन oil ke fayde, आप भी अपने खाने में राइस ब्रैन ऑयल को इस्तेमाल करना शुरू करें और स्वस्थ रहें। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें जिन लोगों को इनकी ज़रूरत है। और चैनल REMEDY UPDATES को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।